तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आज इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों की मांग हो रही थी इसका उत्तर प्रदेश से जो है आपकी anm nurse की जो है संविदा भर्ती कब निकलेगी, तो लीजिए दोस्तों निकल के आ गई है। तो इसका नोटिफिकेशन आज मैं बताने वाला हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे state programme management unit national health mission government of Uttar Pradesh. ठीक है दोस्तों, requirement for contractual vacancies career opportunity. तो यहाँ पे दोस्तों टोटल जो भर्ती है आपकी संविदा पे रहने वाली है। बात करें यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नंबर दिया, ये आपका जो है 9/11/2022 को जारी किया गया है ऑफिस से, लेकिन यहाँ पे जो आपका, अ, अ, पब्लिक के बीच में जो जारी किया गया वो 12/11/2022 को जारी किया गया, यानी कि 12 नवंबर को ये जारी किया गया है। क्लियर हो गया। तो चलिए अब बता दें इसमें भर्ती के बारे में कौन-कौन से पद है इसमें। तो देखिए requirement for contractual vacancy of ANM, staff nurse, lab technician and pharmacist under nhrm UP. दोस्तों यहाँ पे जो पद है वो चार प्रकार के यहाँ पे anm है, स्टाफ नर्स है, lab technician, pharmacist. Clear हो गया। चलिए नीचे चलते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं the national health mission nhrm UP seek to provide universal access to, यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें जनरल चीज़ें दी हुई हैं। तो सीधा हम बात करेंगे, नीचे की तरफ आते हैं। nhrm UP seeking application form eligible candidate for following contractual vacancies under various programme of national health mission UP. Clear हो गया। भर्ती के बारे में बात करें तो पहले नंबर पे आप देख पा रहे हैं anm की भर्ती है, दूसरे नंबर पे आपकी स्टाफ नर्स है, तीसरे नंबर पे lab technician है, चौथे नंबर पे आपकी pharmacist है। नीचे देखेंगे यहाँ पे नोट आप देख पा रहे हैं, interested candidate are required to visit W W dot U P N R H M dot U P dot in slash. तो यहाँ पे इस आपको जो है इस वेबसाइट पे जाके विजिट करना दोस्तों। क्लियर हो गया। For online registration and submission of application, application receive through any other sources expected online, okay, shall not be considered. तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो है ये U P N R H M dot G O V dot in पे जाके आपको दोस्तों पूरी जानकारी ले लेना है। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। बात करेंगे तो only female candidate can apply for ANM position. तो anm भर्ती के लिए इस पर सिर्फ सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही अप्लाई करेंगी, बाकी सभी में मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। Candidate of Uttar Pradesh state who are claiming reservation in their respective social category must submit the valid caste certificate along with the permanent resident proof in the, uh, prescribed forms issued by the competent authority. तो यहाँ उन्होंने बताया है कि जो यहाँ पे, uh, दोस्त भाई बहन अपना रिजर्वेशन लेना चाह रहे हैं, कास्ट सर्टिफिकेट और निवास प्रमाण पत्र आपको सही होना चाहिए, आपका किस डेट का होना चाहिए ये भी मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। Candidate belong to OBC, non-creamy layer and EWS category and claim benefit of the same must upload the required OBC certificate, EWS certificate respectively on the Prescribed format duly approved from component uh, competent authority not older than 1/4/2022। दोस्तों एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि जो आपका <clears throat> ओबीसी हो चाहे ईडब्ल्यूएस हो, दोनों कैंडिडेट के लिए जो आपका यहाँ पे इनका जात प्रमाण पत्र है ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट, वो 1/4/2022 से पुराना नहीं होना चाहिए। क्लियर हो गया। चलिए नीचे बात करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं document submitted along with the online application form only shall be produce by candidate at the time of document verification. ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आपके जो सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो टाइम ऑफ वेरिफिकेशन में आपके चेक होंगे। Incomplete detail in application format और application submitted without photograph submitting document E T C shall be rejected. तो यहाँ पे दोस्तों आपका अगर फॉर्मेट के हिसाब से कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं होता है, कोई भी फोटो नहीं होती, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। If at any stage of requirement it is found that candidate does not fulfil the eligibility and furnished incorrect false information, certificates, document or has suppressed any material, his candidature will be stand cancel. The decision of NHMUP in any matter related to the requirement at any stage of the requirement process will be final and binding upon the candidate. तो इन्होंने इसमें यह बताया है कि दोस्तों अगर कहीं पे किसी प्रकार बाद में भी अगर पता चल जाता है कि आप एलिजिबिलिटी कंप्लीट नहीं करते हो, कुछ आपने गलत बताया है, उसमें गलत डॉक्यूमेंट आपने लगाए हैं, गलत तरीके से आप यहाँ पे जो है सिलेक्शन ले लिए, तब भी आपको बाहर कर दिया जाएगा। The post are non transferable and allocated the district health society only. The appointment will be purely on contractual basis. तो ये दोस्तों आपका पूरी तरह से संविदा भर्ती कंट्रेक्चुअल बेसिस पे है। Period of 1 year renewable subject to satisfactory performance side approved accorded by government. यहाँ पे दोस्तों एक साल के लिए है संविदा भर्ती है। उसके बाद आपके काम के ऊपर, यहाँ पे देखिए सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस का मतलब है आपके काम के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको आगे रखना है, रिन्यूअल करना है या नहीं करना है। अगर आप अच्छा काम करते हैं तो बार बार आपको रिन्यूअल कर दिया जाएगा। National health mission reserve the right to cancel the requirement at any stage. यहाँ पे दोस्तों नेशनल हेल्थ मिशन के पास ये आपकी अथॉरिटी है, कभी भी उस वैकेंसी को कैंसिल कर सकता है। Please note that last date of online submission application shall be taken as reference cut off date of computing experience as E T C qualification वगैरह सारी चीज़ों ने बताया है। तो आपको कहाँ देखना है, तो please visit N H M dot U P website W W dot U P N R H M dot G O V dot in पर आपको देखना है। क्लियर हो गया। फॉर्म वगैरह भी आप दोस्तों यहीं से भर पाएंगे। बाकी आपको देखिए वैकेंसी कितनी, सिलेक्शन प्रोसेस, मेथड आए, यहाँ पे देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन, ठीक है, detail advertisement, eligibility criteria, district wise vacancy, instruction, E T C and other detail जितनी भी है दोस्तों वो आपको, आपको यहीं मिलने वाली है इस साइट पे। और यहाँ पे आप देख रहे हैं दिनांक 12/11/2022 और यहाँ पे देखिए नेशनल mission director national health mission UP. तो इस तरह से दोस्तों ये भर्ती है। तो जो इसके लिए एलिजिबल हैं वो इसके फॉर्म को दोस्तों इसके वेबसाइट पे जाके जो है आराम से भर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के घंटे को ऑन कर लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल पर संविदा से रिलेटेड जितनी भी भर्तियां सबसे पहले लेके आते रहते हैं। अब इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।